दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 29 जून की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, विपक्ष का नेता किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सीएजी ने कहां पर Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन किया है? प्यारे दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है शिमला में, यानी कि D is the right answer. चलिए दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में प्लास्टिक कचरे से बनी सड़क बनाने वाला देश का दूसरा सैन्य स्टेशन कौन सा बना? सही आंसर रहेगा दोस्तों जयपुर सैन्य स्टेशन, यानी कि D is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, भारत और किस देश के मध्य स्पेस मैत्री मिशन चलाया जा रहा है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश U L L A S नव भारत सशक्त कार्यक्रम न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम के तहत पूर्ण साक्षर प्रदेश बन गया है? प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा लद्दाख। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसको जरूर याद रखिएगा। ठीक है, नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत ये दोस्तों जो यूटी है, union territory Ladakh, fully literacy rate यहाँ पर अचीव कर लिया गया है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, चर्चित बैनरघाट बायोलॉजिकल पार्क किस राज्य में स्थित है? दोस्तों सही आंसर रहेगा कर्नाटक में, यानी कि D is the right answer. देखिए, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो मास्टर PDF को जरूर ले लीजिएगा। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आप, अ, पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं लिंक से तो इसी नंबर पर हम आपको बारकोड भेज देंगे, बट उसके लिए आपको मैसेज करना पड़ेगा कि सर बारकोड भेज दीजिए पेमेंट करने के लिए। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारत का शीर्ष रक्षा निर्यात साझेदार बनकर उभरा है? छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों अमेरिका, यानी कि C is the right answer. Question number seven है, हाल ही में कहाँ भारत की सबसे बड़ी तेंदुआ सफारी जनता के लिए खोल दी गई है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बेंगलोर में, यानी कि B is the right answer. Question number eight है, हाल ही में कौन सौवें सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हुआ है? सही आंसर रहेगा पराग्वे, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में कौन इंडिया बुलियन ज्वेलर्स एसोसिएशन की उपाध्यक्ष नियुक्त हुई है? तो सही आंसर रहेगा अक्षय मोहित कंबोज, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। हाल ही में भारत और किस देश की वायुसेना ने रक्षा सहयोग को मजबूत करने के लिए अभ्यास होपेक्स किया है? तो सही आंसर रहेगा तो, दोस्तों भारत और मिस्र ने, यानी कि C is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में इंडिया नेवी को medium range microwave obscurant chaff rocket mister यानी कि M R M O C R सौंपा गया। यह रॉकेट किसके द्वारा बनाया गया है? दोस्तों ये रॉकेट बनाया गया है डीआरडीओ द्वारा, defence research and development organisation द्वारा। बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में पहला अंतर्राष्ट्रीय डेयरी फेडरेशन एशिया प्रशांत शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में। ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं दोस्तों, इस वीडियो को ज़रूर देख लिया करें। इसमें हम डेली बेसिस पर सारे क्वेश्चंस कवर करा देते हैं और ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर आ जाती है, ज़रूर देखा करें इसको। सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राइट आंसर रहेगा कोची, यानी कि A is the right answer. Question number fourteen है, 27 जून को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को संबोधित करता है? सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? अनुच्छेद सतासी, यानी कि A is the right answer. Question number fifteen है, हाल ही में किसने तपेदिक अनुसंधान के लिए थ्री डी फेफड़े का मॉडल विकसित किया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों आई I S C Bangalore, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारत के नए गोल्फ प्रमुख बने हैं? सोलहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कपिल देव, यानी कि B is the right answer. Question number seventeen है, हाल ही में कौन पाक महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच नियुक्त हुए हैं? सत्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मोहम्मद वसीम, यानी कि B is the right answer.
क्वेश्चन नंबर 18 है, हाल ही में भारत और किस देश ने नौसेना प्रशिक्षण सहयोग बढ़ाया है? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों यूएई ने, यानी कि C is the right answer. Question number 19 है, क्वाक्वेरेली साइमंड्स यानी कि QS best student cities best student cities ranking 2025 में कौन से भारतीय शहर को शीर्ष स्थान मिला है? तो बेस्ट स्टूडेंट सिटीज रैंकिंग में दोस्तों दिल्ली को शीर्ष स्थान मिला है। उन्नीसवें का राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जून 2024 में किसे फिर से एक साल के लिए विस्तार के साथ राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? भरत लाल जी को, यानी कि C is the right answer. प्यारे दोस्तों, आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, जून 2024 में दुनिया के नंबर एक पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी कौन बने हैं? इसका सभी स्टूडेंट आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, कौन सा जानवर चार साल तक सोता है? पाँच सेकंड का समय मिलेगा, जल्दी से आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों घोंघा चार साल तक लगातार सोता रहता है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में किस देश के खिलाड़ी डेविड वार्नर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया का, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF को नहीं लिया है तो फटाफट ले लीजिए। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप लोग डायरेक्टली PDF प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।